हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम inverse Laplace transform के स्टैंडर्ड फंक्शन कैसे यूज करना है वो देखना है। चलो शुरू करेंगे।
Find the inverse Laplace transform of the function. इधर फंक्शन दिया गया है one upon s plus two plus three by two s plus five minus four by three s minus two है। ओके ना, ये तो बहुत ही सिंपल है, हम इसको inverse Laplace transform use करेंगे। ये हो गया inverse Laplace of one by s plus two है, प्लस हम थ्री को बाहर लेंगे ना, three inverse of one by two s plus five है, एट कॉन्स्टेंट है, three and four, minus four भी बाहर लेंगे, inverse of one by three s minus two है। ओके, इधर हम inverse Laplace transform standard function use करेंगे। वो स्टैंडर्ड फंक्शन है inverse of one by s minus a is a e raise to a t आएगा and inverse of one by s plus a is equal to e raise to minus a t आ जाएगा। ये दोनों inverse Laplace transform का स्टैंडर्ड फंक्शन है। ठीक है, now first में नो प्रॉब्लम है। इधर देखिए हमको टू एस प्लस फाइव इधर चाहिए, हमको एस प्लस ए चाहिए, सिर्फ एस प्लस फाइव चाहिए, एस प्लस ए चाहिए। इस टू को बाहर लेंगे हम फर्स्ट। ओके ना, inverse one by s plus two है प्लस थ्री, ये टू को बाहर ले तो थ्री बाई टू हो जाएगा, इनवर्स ऑफ वन बाय ये हो गया एस प्लस, इधर भी फाइव बाई टू आ जाएगा। हम टू को बाहर लेंगे, इस प्रकार से बाहर लेंगे। ओके, माइनस इसे भी, इसको भी ऐसे करेंगे, एस माइनस ए चाहिए, थ्री को बाहर लेंगे, ये हो गया four by three inverse one by s minus two by three आ जाएगा। ठीक है ना, देयरफॉर इन दोनों स्टैंडर्ड फंक्शन यूज करेंगे। ये हो गया e raise to minus two t हो गया, ठीक है, प्लस थ्री बाई टू ये हो गया e raise to minus five t by two हो गया, माइनस फोर बाई थ्री ये हो गया e raise to two t by three हो गया। यही एफ ऑफ टी है। This is required solution. अगर आपको इस वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स भी दीजिए। सब्सक्राइब कीजिए तो नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। आपको दूसरे वीडियो चाहिए तो मेरे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाइए, अदरवाइज इस वीडियो का इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाइए, अदरवाइज आई बटन में भी कुछ लिंक्स है। Thanks for watching.